हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल compete For Success में। आज हम इस वीडियो में उन 10 प्रश्नों को देखेंगे जो आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। ऑप्शंस हैं दैनिक गति के कारण, वार्षिक गति के कारण, छमाही गति के कारण या तिमाही गति के कारण। इस प्रश्न का सही उत्तर है दैनिक गति के कारण। सबसे बड़ा ग्रह है। ऑप्शंस है बृहस्पति, पृथ्वी, यूरेनस या शुक्र। इसका सही उत्तर है बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह। ऑप्शंस है मंगल, शनि, बुध या नेपच्यून। इसका सही उत्तर होगा बुध। अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? ऑप्शंस है। मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस को देखने के लिए। इसका सही उत्तर होगा हिंद महासागर में। पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग कोर किसका बना होता है? ऑप्शंस हैं What is the core, the inner most part of the earth made up of? इसका सही उत्तर है लोहा और निकेल। मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। प्रथम देश कौन सा है? ऑप्शंस हैं फ्रांस, रूसी संघ, कनाडा या संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही उत्तर है रूसी संघ। निम्नलिखित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शंस हैं ब्राजील, भारत, अमेरिका या चीन। इसका सही उत्तर है अमेरिका। इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शंस हैं Which of this is called the Manchester of Japan? इसका सही उत्तर होगा ओसाका। भारत के स्वतंत्र संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? ऑप्शंस हैं। इसका सही उत्तर है बाल गंगाधर तिलक। अठारह के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शंस हैं इस प्रश्न का सही उत्तर होगा लॉर्ड कैनिंग। भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? ऑप्शंस हैं। मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस को देखने के लिए। इस प्रश्न का सही उत्तर है आर्य समाज ने। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है। ऑप्शंस है नर्मदा, सिंधु नदी, कोसी या गोदावरी। इसका सही उत्तर है नर्मदा। इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड किस संस्थान ने स्थापित किया है? ऑप्शंस हैं which organisation has established the investor protection fund. इसका सही उत्तर है सेबी ने। कुंडापुर एवं कारवार कच्छ वनस्पति संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं। इसका सही उत्तर है कर्नाटक राज्य में। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? ऑप्शंस हैं। इसका सही उत्तर है दामोदर नदी पर। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें आने वाले सभी वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद।